Hello friends, welcome back to our channel drx Medihelp. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे vitamin d3 capsule के बारे में और जानेंगे इस कैप्सूल के बारे में कंप्लीट डिटेल, जैसे क्या इसके यूजेज हैं, क्या इसके benefits हैं, इसको कब यूज करना चाहिए और इसकी कमी से क्या-क्या दिक्कतें होती हैं। Then हम जानेंगे इसके side effect के बारे में। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपका कोई जवाब होता है तो हमें कमेंट करके अवश्य पूछें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि vitamin d3 जो होता है उसकी जो डेफिशिएंसी हो जाती है, जो कमी हो जाती है, उससे हमें क्या-क्या समस्याएं देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों, अगर आपके शरीर में vitamin d3 की कमी हो गई है तो आपको पीठ में दर्द रहता है या आपकी हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं, हड्डियों में दर्द बना रहता है। उसके अलावा आपकी इम्यूनिटी जो पावर होती है, सर्दी खांसी जल्दी जल्दी होने लगती हैं, क्योंकि इम्यूनिटी पावर अगर आपकी डाउन हो गई है तो ये सभी समस्याएं आपको देखने को मिलेंगी। Then उसके अलावा आपको जो osteoporosis हो गया है, जैसे कि हड्डियां जो होती हैं वो भुरभुरी हो जाती हैं, यानी खोखली हो जाती हैं, जिस कारण क्या होता है कि अगर आपको जरा सा भी धक्का लगा या आप गिर गए तो तुरंत आपके फ्रैक्चर होने का खतरा बना रहता है। तो ये दिक्कतें होती हैं। उसके अलावा osteoarthritis है, ये भी समस्याएं होती हैं। Then उसके अलावा जो बच्चों में आपने देखा होगा कि रिकेट्स यानी सूखे की बीमारी, जिसमें हड्डियां लचीली हो जाती हैं, ये सभी समस्याएं जो vitamin d3 की कमी के कारण आपको देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि जो vitamin d3 की कमी है उसको कैसे पूरा करें। तो दोस्तों, vitamin d3 की कमी को पूरा करने के लिए तीन तरह के कारण होते हैं। नंबर एक, आप अपने आहार जो, जो खाना ले रहे हैं, भोजन ले रहे हैं, उसमें vitamin d3 जिन खाद्य पदार्थों में होता है उनको आप अपने खाने में शामिल करें, जैसे कि अंडे हैं, गाय का दूध है, उसके अलावा फैटी फिश जो होती हैं उनको आप ले सकते हैं। Then आप आ, मशरूम ले सकते हैं। ये सभी हैं जिनमें vitamin d3 होता है, जिससे आपकी vitamin d3 की पूर्ति होगी। Then उसके अलावा आपको सुबह उठकर योगा करना चाहिए, व्यायाम करना चाहिए और कम से कम आपको 10 से 15 मिनट डायरेक्ट धूप के संपर्क में रहना चाहिए, जिससे आपकी जो सूर्य की किरणें हैं आपके ऊपर पड़ें और आपको जो vitamin d3 है वो एब्जॉर्ब हो सके। और ये जो दोनों मैंने चीज़ें बताई हैं उनसे क्या होता है दोस्तों कि आजकल जो जीवन शैली है उसमें क्या होता है कि किसी को ऑफिस जाना है, किसी का कोई काम है, किसी का कुछ काम है, तो इस कारण आदमी धूप में नहीं बैठ पाता है, प्रॉपर डाइट नहीं ले पाता है, जिस कारण व्यक्ति की जो vitamin d3 Deficiency है वो हो जाती है और उसकी पूर्ति नहीं हो पाती है। Then last जो ऑप्शन होता है वो हम इस टॉपिक में जिसके बारे में बात कर रहे हैं, जैसे कि vitamin d3 जो कैप्सूल है, जिसको हम Cholecalciferol के नाम से भी जानते हैं, उसका आप सेवन कर सकते हैं।
इसकी डोजेज होती हैं, आप अपने एक बार doctor से परामर्श लें, वो आपको डायग्नोसिस करके बताएंगे, तो आप उस अकॉर्डिंग इन कैप्सूलों को भी लेके आप अपनी vitamin d3 की जो कमी है उनको पूरा कर सकते हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके डोजेज की। तो दोस्तों जो डोजेज होती हैं वो आपको हफ्ते में इसकी एक टेबलेट लेनी होती है। टेबलेट भी आती है, कैप्सूल भी आते हैं, नैनो सॉल्ट भी आता है, उसके अलावा इसकी सैचेट भी आते हैं। तो जो भी आप लेना चाहते हैं, और बच्चों में ड्रॉप भी आती है, तो जो भी आप लेना चाहते हैं वो आप ले सकते हैं। इसको हफ्ते में एक बार लेना होता है। आपने अगर मंडे को लिया है तो आप अपने नेक्स्ट मंडे को लें, उससे नेक्स्ट मंडे को और उससे नेक्स्ट मंडे को। इसकी जो पैकिंग आती है वो चार कैप्सूल की पैकिंग है। मैं आपको मैं आपको दिखा सकता हूँ। ये इस तरह की कुछ इसकी पैकिंग आती है। मैं पर्टिकुलर किसी कंपनी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ एक पर्टिकुलर ब्रांड जो Cholecalciferol है उसके बारे में बात कर रहा हूँ। आप किसी भी मेडिकल स्टोर पर जो आपके मार्केट में उपलब्ध हो आप ले सकते हैं, लेकिन आपका जो मुख्य साल्ट रहेगा वो Cholecalciferol 60,000 यूनिट रहेगा। अब हम बात करेंगे इसकी जो नॉर्मल रेंज होती है ब्लड में vitamin d3 की, वो कितनी होनी चाहिए और कितनी होती है। तो दोस्तों जो ब्लड में इसकी नॉर्मल रेंज होनी चाहिए vitamin d3 की, वो 20 से 50 नैनोग्राम तक होनी चाहिए। और अगर आपकी ये 20 ग्राम तक पहुंच जाती है, 20 ग्राम से नीचे पहुंच गई है, तो आप सतर्क हो जाइए और आप अपने doctor से एक बार जरूर संपर्क करें। अब हम बात करते हैं कि जो vitamin d3 है उसका क्या काम होता है, इसका मेन रोल क्या होता है, ये करता क्या है हमारी बॉडी में जाने के बाद। तो दोस्तों इसका जो मुख्य काम है वो हमारे जो शरीर में ब्लड होता है उसमें calcium जो और phosphorus जो प्रेजेंट होते हैं उनको एब्जॉर्बेशन करता है, उनको सोखने का काम करता है, जिससे अगर vitamin d3 नहीं होगा तो calcium और phosphorus जो ब्लड में है वो एब्जॉर्प्शन नहीं होगा, और एब्जॉर्प्शन नहीं होगा तो मांसपेशियों में कमजोरी, थकान, osteoporosis, ऑस्टियोमलेशिया और ये जो रिकेट्स, सूखा, ये सभी समस्याएं देखने को मिलेंगी। तो ये जो काम है इसका मेन, वो calcium और phosphorus को एब्जॉर्प्शन करके vitamin d को बनाए रखने का काम करता है। और विटामिन जो डी होता है उसमें भी दो तरह के विटामिन होते हैं, विटामिन डी टू जिसको हम, हम अर्गोकैल्सीफेरॉल कहते हैं, और जिसके बारे में अभी हम बात कर रहे हैं ये जो vitamin d3 है उसको हम Cholecalciferol कहते हैं। ये दो तरह के जो vitamin d होती है उसमें दो तरह के पार्ट होते हैं, इनसे मिलकर vitamin d बनता है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं जो Cholecalciferol है उसके क्या side effect हो सकते हैं। तो दोस्तों जो Cholecalciferol होता है, अगर आपकी बॉडी में इसका लेवल बढ़ गया है तो आपको जो भूख है वो नहीं लगेगी, और उसके अलावा आपको नोजिया और वॉमिटिंग, ये समस्या हैं जो कॉमन जो आपको देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं मैंने आपको vitamin d3 यानी कि Cholecalciferol के बारे में कंप्लीट जानकारी दी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं अगर आपका कोई सवाल जवाब है तो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और ऐसी हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।